हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुश्मा और मैं हूँ एक टीचर अभी मैं हूँ दिल्ली जैपुर हाइवे पर और मैं स्कूल जा रहे ही हूँ आज है 10 जून देखे क्रोना वाइरस की वज़े से लोगों ने अभी जितना बाहर निकलना शुरूर नहीं किया है इसलिए देखे आपको मैं जैसा की वीडियो में दिखा रही हूँ मेरा स्कूल है पटोर्दी में और मैं अभी हूँ बिलासपुर के पास अब मैं पहुँच गई हूँ पटोर्दी जी हाँ ये वही जगह है जहांके सैफ अली खान नवाब है यहाँ पर देखे आपको बहुत हलचल दिखाए दे रही होगी यहाँ पर सब्जी मंडी है और आसपास के गावों के किसान यहाँ पर अपनी सब्जिया बेचने आते हैं और जो सब्जी बेचने वाले हैं यहाँ पर सब्जिया खरीदने आते हैं देखी मैं आपको अच्छे से दिखा नहीं पा रही हूं लेकिन यहां पर हमारे एरिया के कमपारेजन में काफी हल चल है देखी स्टूडेंट्स तो स्कूल आए नहीं है इसलिए मैं अकेले बैट कर अपना जो पैंडिंग वर्क है उसे कमप्लीट कर रही हूं अपना जो पैंडिंग वर्क है उसे कमप्लीट कर रही हूं देखी अब मैं आ रही हूं स्कूल से वापिस घर देखी वैसे तो हमारी चुट्टी तो बजे हो जाती है लेकिन मैं आई हूं सीनियर कॉर्डिनेटर मैम के साथ और उन्हें स्कूल से निकलने में थोड़ी देर हो गई और जो ये एरिया आप देख रहे है न ये सारा बाटिका का एरिया है हेलो अबरीवन टाइम हुआ है फाइफ थर्टी और मैंने भी स्कूल से अनक बाट शार लिया है और खाना खाया है जैसा कि हम सभी को पता है कि हमारे स्कूल कोरोना वाइरस के विज़े से बंद है और अब ये कब खुलेंगे ये भी कुछ नहीं कह सकते हमारे स्कूल 20 मार्च से बंद हुए थे और मुझे तीन दिन रात को अच्छे से नीद भी नहीं आई थी 19, 20 और 21 मार्च को रीजन कोरोना वाइरस का लेकिन उसके बाद मैं डॉक्टर रोय को फोलो करते हूं यूट्यूब पे मैंने उनकी वीडियो देखे और आप बिलीव नहीं करेंगे उसके बाद मेरा डर एकदम से चला गया प्योंकि उन्होंने बताया है कि इसमें हमें अलर्ट हो रहने की ज अच्छे हैं उनके लिए थोड़ा सावधान रहने की जरूरत और आप बिलीव नहीं करेंगे उसके बाद मैंने सारे काम बहुत नॉर्मल होके किया है मेरे अंदर बिल्कुल भी डर नहीं था क्योंकि मीडिया ने बहुत ड्राय वा था लेकिन उनकी एक वीडियो से सारा ड निहान रखा है तो अभी मैं अगर आप भी कोरोना वाइस के वज़े से डर के घर में बैठे हुए हैं तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूं बहार निकल लिए लेकिन सावधानी रखिए चीक है सावधानी ही इसका इलाज है और अपने इम्यूनरी सिस्टम लेकिन थोड़ा सा जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो मैं शेयर कर सकती हूं फिर मिलती हूं एक नई वीडियो के साथ तिल दैन बाई बाई